Hello Friends, उम्मीद है कि आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। मैं शशि daawatedost में आप सबका स्वागत करती हूँ। पिछली बार जब नारियल का लड्डू बनाया था तो हमने गुड़ से बनाया था। इस बार फ्रेश कोकोनट से जो है हम बनाएंगे लड्डू चीनी का यूज़ करते हुए, और बहुत ही बढ़िया बिल्कुल मार्केट जैसा सॉफ्ट और नरम जो है लड्डू कैसे तैयार करेंगे, तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे जो है मैंने एक नारियल को जो है इस तरह से रेडी कर लिया है और नारियल के जो पिछले वाले पार्ट, ब्राउन पार्ट है, उसको जो है हमने निकाल लिया और छोटे छोटे पीसेस कर लिए ताकि जो है इसे हम जब मिक्सर ग्राइंडर में जब पीसे इसे जब ग्राइंड करें तो अच्छे से जो है बिल्कुल पाउडर अच्छे से जो है तैयार हो जाए। तो इस तरह से हमने जार में ले लिया है। देखिए बिल्कुल इस तरह से तैयार हो जाना चाहिए। बिल्कुल आप देख पा रहे हैं कितना बढ़िया ये तैयार हुआ है। और ये करीब जो है कप से हमने नापा तो करीब डेढ़ कप है। तो डेढ़ कप होने के बाद, और यहाँ पे देखिए अगर नारियल के थोड़े टुकड़े रह भी जाते हैं तो उससे आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, वो आप जो है निकाल सकते हैं या दोबारा उसे पीस के इसमें जो है यूज़ कर सकते हैं। तो ये डेढ़ कप जो है हमारा नारियल है ये फ्रेश कोकोनट, तो उसी मेजरमेंट के हिसाब से जो और एक दो इंग्रेडिएंट्स है उसी हिसाब से जो है हम डालेंगे। तो यहाँ पे डेढ़ कप है और चलिए तो फिर बनाना शुरू करते हैं। तो पैन रख लिया और यहाँ पे जो है एक टीस्पून के जितना जो है हम इसमें घी डालेंगे। घी डालने से थोड़ा सा जो है इसमें अच्छा खुशबू आ जाता है और अच्छा से जो है लड्डू जो है टेस्टी बिल्कुल तैयार होता है। तो यहाँ पे जो है हम इसे एक से दो मिनट जो है थोड़ा सा चलाएंगे नारियल को, ताकि जो है इसके अंदर के जो है मॉइस्चर को थोड़ा कम हो जाए और ड्राइनेस जो है बिल्कुल थोड़ा सा ड्राई जैसा हो जाए। तो ज़्यादा नहीं, एक से दो मिनट तक इसे हमें चलाना है। उसके बाद जो है इसमें आधा कप, डेढ़ कप नारियल है तो इसमें आधा कप जो है हम चीनी डालेंगे। आधा कप चीनी डालने के बाद इसे चारों तरफ से हमने मिक्स कर लिया और इसके साथ ही जो है यहाँ पे जो है आधा कप जो है हम इसमें मिल्क पाउडर डालेंगे। फ्रेंड्स, अगर आप मिल्क पाउडर की जगह पे जो है आप मिल्क मेड भी यूज़ कर सकते हैं या तो फिर आप खोया या मावा जो है वो भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे चीनी और मिल्क पाउडर हमने डाल दिया है। साथ ही मतलब आधा कप, डेढ़ कप नारियल में आधा कप चीनी, आधा कप जो है मिल्क पाउडर, आधा कप जो है हम यहाँ पे दूध का यूज़ करेंगे। और दूध और सारी चीज़ों को जो है हम अच्छे से जो है चलाते हुए तीन से चार मिनट जो है हमें इसी तरह इसे अच्छे से जो है पकाना है। और एक दो बार बीच बीच में हम जो है ढक के भी थोड़ा सा एक दो मिनट जो है बिल्कुल लो फ्लेम पे जो है हम पकाते रहेंगे इसे। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करते हुए जो है इतना हमें कर लेना है ताकि ये जो बिल्कुल जो है थोड़ा सा चिपचिपा जैसा जो है मिक्सचर तैयार हो जाए और थोड़ा थिक हो जाए, बिल्कुल इस तरह से। तो एक दो बार इसे चलाते हुए जो है हम अभी एक दो मिनट के लिए जो है इसे ढक के जो है रख देंगे।
बिल्कुल लो फ्लेम पे जो है ढक के इसी तरह से हमें छोड़ देना है। और फिर जब दूसरी बार जब इसे एक बार ढक्कन हटा के जो है अच्छे से जो है हम फिर से अच्छे से जो है इसे मिक्स कर लेंगे चारों तरफ से सारे मिक्सचर को। तब ये देखिए मिक्सचर जो है बिल्कुल अब परफेक्टली धीरे धीरे जो है आने लगा है प्रॉपर टेक्सचर में। तो यहाँ पे जो है हम थोड़ा सा इसमें जो है एक टीस्पून जितना जो है हम थोड़ा सा और घी डालेंगे ताकि लड्डू जो है और हमारा स्वादिष्ट और थोड़ा सा चिकना शाइनिंग लड्डू जो है हमारा बढ़िया प्रॉपर तैयार हो। तो बिल्कुल थोड़ा सा जो है हमने लड्डू का यूज़ थोड़ा सा घी का यूज़ किया है इसमें। सारी चीज़ों को अच्छे से एक बार और चला लेंगे, मिक्स कर लेंगे और इसी बाद जो है इसे जो है ठंडा करने के लिए हम रख देंगे। बीच में आप मिक्सचर तैयार, डाउट अगर रह जाता है कि मिक्सचर जो है लड्डू के लिए तैयार है या नहीं हुआ है, तो आप एक थोड़ा सा पार्ट निकाल के आप जो गोल शेप में आप करके देख सकते हैं कि ये बन पा रहा है या नहीं बन पा रहा, तो आप उस तरह से कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो है मिक्सचर बिल्कुल ठंडा हो चुका है। ठंडा होने के बाद हाथ में थोड़ा सा जो है हम ऑयल या जो घी है आप लगा के इस तरह से जो है बड़े या छोटे जैसा आप चाहें उस हिसाब से जो है आप लड्डू बना सकते हैं। तो और गार्निश करने के लिए आप कोई भी ड्राई फ्रूट्स यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने जो है किशमिश का यूज़ किया है। तो इस तरह से हल्के हाथों से जो देख दबाते हुए जो है सारे लड्डू जो हम तैयार कर लेंगे। बिल्कुल मार्केट जैसा सॉफ्ट और टेस्टी जो है ये लड्डू घर में आसानी से जो तैयार हो जाता है। तो आप इसे अपने घर के खाने के लिए या फेस्टिवल्स बहुत सारे आ रहे हैं तो आप उसके पूजा के लिए या प्रसाद के लिए जो है इस तरह से जो है फ्रेश नारियल से जो है आप अच्छे से 10 से 15 नारियल इसमें जो है एक कोकोनट में आसानी से ये बन गया। तो आप इस तरह से आसानी से जो है घर में sweet तैयार कर सकते हैं। तो I hope कि फ्रेंड्स आपको ये नारियल के लड्डू जो है पसंद आए होंगे। और अगर पसंद आए हैं फ्रेंड्स तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलिएगा। Thanks for watching, stay safe, stay happy.